अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सबके सब जो हैं बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम 9th class के फ़िज़िक्स के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उन क्वेश्चंस को हाईलाइट करेंगे। इस वीडियो के अंदर मैं जिन क्वेश्चंस को भी हाईलाइट करूँगा वो सबके सब smart syllabus से ही ताल्लुक़ रखते हैं। एक बात हो गई। दूसरी बात ये कि जो भी क्वेश्चन इस वीडियो में मैं हाईलाइट कर रहा हूँ उसका मकसद ये नहीं है कि एग्ज़ाम्स के अंदर ये वाले क्वेश्चंस आएंगे। तो दोबारा से बोल रहा हूँ कि इन क्वेश्चंस की कोई गारंटी नहीं है कि ये आपके पेपर्स के अंदर आएंगे। बस ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि काफ़ी बच्चे ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं या करते हैं कि सर पेपर के अंदर जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको हाईलाइट करवा दीजिए, हम जब अपनी तैयारी करेंगे तो उन क्वेश्चंस को थोड़ा और अच्छे से प्रिपेयर कर लेंगे। तो इस चीज़ को सामने रखते हुए हमने फाइव इयर्स के ऊपर रिसर्च की, उनके अंदर से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो, और जो हम लोगों का जो एक्सपीरियंस है उस एक्सपीरियंस से उस एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगते हैं वो उन यानी कि इन दोनों क्वेश्चन, दोनों तरह के क्वेश्चंस को एक साथ मिलाकर ये हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की लिस्ट तैयार की है जो कि इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। ठीक है, तो लास्ट में आखिरी बार बोल रहा हूँ, ये मत समझिएगा कि ये पेपर के अंदर आएंगे, बस ये हमें लगता है कि इंपॉर्टेंट हैं, तो आप लोग जब अपनी तैयारी कर रहे हो तो इसको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। ठीक है, तो चलिए बुक की तरफ चलते हैं। तो ये आ गया आपका unit number one. Unit number one के अंदर कौन से शॉर्ट और लॉन्ग इंपॉर्टेंट हैं हमारे मुताबिक, आ, तो आप आ, यानी कि फिजिकल क्वांटिटीज़ वाला जो टॉपिक है इसको एज अ शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर तैयार कर लीजिएगा। और इसके अंदर आ, ये भी दो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को पता होगा कि बेस और ड्राइव क्वांटिटीज़ जो हैं इनको भी शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर आ, देख लीजिएगा। अब शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर डेफिनेशंस होती हैं तो आप डेफिनेशन को देख लीजिएगा। स्कूल में आप लोगों को I think इस चीज़ को मुझे बताना नहीं पड़ेगा कि शॉर्ट क्वेश्चन कैसे बनेगा या कौन सा होगा, क्योंकि स्कूल के अंदर वो सब चीज़ें आप लोगों को सीख आप लोगों ने सीख ली होंगी। ठीक है, मैं जस्ट यहाँ पे सिर्फ हाईलाइट कर दूंगा। ठीक इसी तरह आ, ये इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स जो है इस टॉपिक को आप आ, यानी कि शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पे देख लीजिएगा। आगे अगर चलें तो आप प्रीफिक्सेस को शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर तैयार कर लीजिएगा। और आगे चलें तो साइंटिफिक नोटेशन को जो है शॉर्ट क्वेश्चन यानी शॉर्ट क्वेश्चन में डेफिनेशंस इसकी अच्छे से देख लीजिएगा। और इसके अलावा आगे चलें तो वर्नियर कैलिपर के अंदर से एक शॉर्ट क्वेश्चन बनता है, कौन कौन सा बनता है आप लोग बेहतर जानते होंगे। एक तो इसकी डेफिनेशन होगी, ठीक है, और बाकी एरर्स के मुताबिक इसका शॉर्ट बनता है। तो बहरहाल मेरा काम ऐसे तो वीडियो और ज़्यादा लंबी हो जाएगी, आ, बस वर्नियर कैलिपर के टॉपिक से शॉर्ट बन जाता है, ये इंपॉर्टेंट है, इसमें से कौन कौन सा शॉर्ट बनता है वो आप देख लीजिएगा। इसके बाद आगे अगर चलें तो स्क्रू गेज नहीं, और नीचे चलें तो आ, इसके बाद जो हमें लगता है यस सिग्निफिकेंट फिगर जो होता है एक शॉर्ट क्वेश्चन इसके अंदर से बन सकता है, तो इसकी डेफिनेशन भी आप अच्छे से देख लीजिएगा। और आगे चलें हम तो समरी आ गई और ये क्वेश्चंस आ गए। क्वेश्चन के अंदर कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है हमारे मुताबिक, वन पॉइंट फाइव, वन पॉइंट सिक्स, ठीक है, और वन पॉइंट सेवन, ये तीनों क्वेश्चन जो है आप अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। आप न्यूमेरिकल्स की तरफ चलें तो वन पॉइंट फोर प्रॉब्लम, ठीक है, और इसके अलावा वन पॉइंट फाइव प्रॉब्लम जो है इस प्रॉब्लम को आप तैयार कर लीजिएगा थोड़ा अच्छे से, ठीक है। आ, बाकी आ, आ, जैसे कि अभी मैंने बताया वर्नियर कैलिपर से जो शॉर्ट क्वेश्चन जैसे बन सकते हैं वो आ, कि what is mean by zero error and zero correction, इनकी डेफिनेशन भी आपसे पूछी जा सकती है शॉर्ट क्वेश्चंस के तौर पर। और least count of vernier caliper, ये भी यानी कि इस तरह से क्वेश्चन बन जाते हैं। मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पर तो लिख दिया, बाकी आ, आगे जाके मैं सिर्फ हाईलाइट करूँगा कि किससे शॉर्ट बन सकते हैं और किससे नहीं। चैप्टर नंबर टू स्टार्ट हो चुका है आपका। चैप्टर नंबर टू के अंदर जो है रेस्ट एंड मोशन जो है इसके अंदर से एक शॉर्ट बन जाता है, तो बेसिकली इसके अंदर डेफिनेशन है वो देख लीजिएगा। और आगे अगर चलें तो आ, आप आ, ये जो स्केलर एंड वेक्टर्स वाला टॉपिक है इस टॉपिक को देख लीजिएगा। अगेन से बता रहा हूँ, ये जितने आप क्वेश्चंस को हाईलाइट कर रहा हूँ ये सब smart syllabus के अकॉर्डिंग है। आ, बच्चे वीडियो को शुरू से नहीं देखते, आगे से देखते हैं तो उनको ये चीज़ पता ही नहीं होती, कमेंट करके पूछ रहे होते हैं फिर। आ, तो पोजीशन जो है इसको शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पे देख लीजिएगा। डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट जो है इसको शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पे देख लीजिएगा, इनकी डेफिनेशन भी आ सकती है, इनका डिफरेंस भी पूछा जा सकता है। और वेलोसिटी की डेफिनेशन, यूनिफॉर्म वेलोसिटी की डेफिनेशन, इसके बाद आगे चलें तो एक्सेलरेशन की डेफिनेशन, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन की डेफिनेशन आप देख लीजिएगा। फर्दर आगे चलें तो और आगे चलें तो कौन सा इंपॉर्टेंट होगा, यस इक्वेशन ऑफ मोशन जो है ये लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पे आप देख लीजिएगा। वन टू थ्री तीनों इक्वेशन ऑफ मोशन जो है इनको अच्छे से तैयार करके रखिएगा, काफ़ी चांसेस होते हैं कि इसके अंदर से एक आपका लॉन्ग बन जाएगा, ठीक है। आगे अगर चलें तो हम और आगे चलें, yes motion of freely freely falling bodies, ठीक है, तो इसमें भी शॉर्ट क्वेश्चन बन सकता है। कौन सा बन सकता है, जैसे हाईलाइट किया हुआ मैंने कि ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन की डेफिनेशन जो है वो पूछी जा सकती है, तो यहीं से आप देख लीजिएगा। तो ये डेफिनेशन ये डेफिनेशन आप अच्छे से देख लीजिएगा। आगे अगर चलें तो इसके क्वेश्चंस में से 2.5 जो है इसे देख लीजिएगा और 2.10 जो है इसे आप अच्छे से, सॉरी नज़र नहीं आ रहा, इसे आप अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। आगे अगर चलें तो इसके प्रॉब्लम्स आ गए, यानी न्यूमेरिकल्स। न्यूमेरिकल्स के अंदर से 2.3 अच्छे से देख लीजिएगा, 2.8 और 2.6, ये तीन न्यूमेरिकल जो है आप अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा।
बाकी एक और शॉर्ट बन जाता है कि कन्वर्ट किलोमीटर पर आवर को यानी कि मीटर पर सेकंड, यानी कि किलोमीटर पर आवर को कन्वर्ट करना होता है मीटर पर सेकंड, उसमें जैसे इधर फिगर लिखा हुआ है 72 किलोमीटर, इस तरह कोई भी फिगर आ सकता है। तो ये कन्वर्जन जो है ये भी आप लोगों को आनी चाहिए शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर। आ, ये कन्वर्ट भी करवा सकते हैं वो कोई नंबर आप लोगों से। तो यूनिट नंबर थ्री आ गया। यूनिट नंबर थ्री की अगर बात करूँ तो फोर्स का डेफिनेशन देख लीजिएगा, या एक शॉर्ट क्वेश्चन फोर्स से बन सकता है, बाकी इनर्शिया से एक शॉर्ट आपका आ सकता है, और मोमेंटम जो है ये इंपॉर्टेंट है, इसकी इसके अंदर से एक शॉर्ट बन सकता है, और न्यूटन लॉज ऑफ मोशन इसको आप अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा। एक शॉर्ट क्वेश्चन, बल्कि इससे शॉर्ट भी बन सकता है, जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है कि आ, दो शॉर्ट बन सकते हैं, जैसे प्रूव करो F is equal to M A, ये भी क्वेश्चन के तौर पे बन के आ सकता है, या डिफाइन वन न्यूटन जिसकी डेफिनेशन जो है वो ये वाली है, सॉरी नज़र नहीं आ रही, ये वाली है, ठीक है, डिफाइन वन न्यूटन, तो आपको ये लिखना होता है। तो आ, ये चीज़ें आपको पता भी होंगी। तो ये यानी कि फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन जो है इसको शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पे आप देख लीजिएगा, इसमें से शॉर्ट क्वेश्चन बन सकता है। और बाकी न्यूटन के जो सेकंड लॉ है इसमें से शॉर्ट क्वेश्चन भी बन सकता है, जैसे कि ये दो शॉर्ट क्वेश्चंस आप लोगों के सामने मैंने डिस्कस किया, और बाकी इसमें से लॉन्ग भी आप लोगों का बन सकता है। तो शॉर्ट और लॉन्ग दोनों एस्पेक्ट से न्यूटन के सेकंड लॉ को आप प्रिपेयर कर लीजिएगा। बाकी एग्जाम्पल 3.1 जो है इससे आप अच्छे से देख लीजिएगा एक बार। बाकी मैस एंड वेट का टॉपिक है, इससे देख लीजिएगा, इनका डिफरेंस पूछा जा सकता है आप लोगों से। न्यूटन थर्ड लॉ है शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर, यानी कि इसे देख लीजिएगा, यानी कि ये भी शॉर्ट क्वेश्चन ही है। तो न्यूटन थर्ड लॉ को भी शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पे आप प्रिपेयर कर लीजिएगा, इसमें से क्या शॉर्ट क्वेश्चन यानी डेफिनेशन ही बन सकती है। और आगे अगर चलें तो एग्जाम्पल नंबर 3.6 ये इंपॉर्टेंट है, इसे देख लीजिएगा। और बाकी law of conservation of momentum short question के तौर पे भी इसमें से पूछा जा सकता है और लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पर भी इसमें से पूछा जा सकता है। ये चीज़ हो गई आप लोगों की। आगे अगर चलें तो फ्रिक्शन को शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर पूछा जा सकता है। इससे आगे चलें तो ये कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन ये भी शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर आप लोगों से पूछा जा सकता है। बाकी रोलिंग फ्रिक्शन को भी शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पे आप आ, देख लीजिएगा। बाकी अगर चलें आगे और आगे तो सेंट्रीपीटल फोर्स जो है शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर इसे इस टॉपिक को देख लीजिएगा या तैयार कर लीजिएगा। एग्जाम्पल 3.8 जो है इससे अच्छे से देख लीजिएगा आप लोग। और फर्दर आगे चलें तो क्वेश्चन शुरू हो गए। क्वेश्चंस में हमारे मुताबिक जो इम्पोर्टेंट हैं वो three point nine, three point ten, three point thirteen और 3.17, इन क्वेश्चंस को आप अच्छे से देख लीजिएगा। उसके बाद आ, न्यूमेरिकल्स आ गए 3.8 न्यूमेरिकल, 3.10 न्यूमेरिकल और 3.5 न्यूमेरिकल्स। ये तीन इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स हैं ऐसा हम लोगों को लगता है। और क्वेश्चन नंबर सॉरी चैप्टर नंबर फोर की तरफ चलूँ तो like and unlike parallel forces, इसको आप अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा इस टॉपिक को शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पे, ठीक है। रिजल्टेंट फोर्स की डेफिनेशन पूछी जा सकती है शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर, इसकी डेफिनेशन देख लीजिएगा। हेड टू टेल रूल जो है शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर ये भी आप लोगों से पूछा जा सकता है। फर्दर आगे चलें तो रेजोल्यूशन ऑफ फोर्सेस, ये लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पर आप लोगों से पूछा जा सकता है, इसको एज अ लॉन्ग क्वेश्चन आप प्रिपेयर कर लीजिएगा। और मज़ीद आगे चलें तो यस, टॉर्क, टॉर्क को शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पे या मोमेंट ऑफ अ फोर्स, यानी ये दोनों एक ही बात है, तो शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पे इससे तैयार कर लीजिएगा। रिजिड बॉडी, रिजिड बॉडी को शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पे देख लीजिएगा। एक्सिस ऑफ रोटेशन, इसको भी शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर आप देख लीजिएगा। Line of action of a force short question के तौर पे इसे भी देख लीजिएगा। मोमेंट आर्म जो है ये भी शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर आप देख लीजिएगा। फर्दर आगे चलें तो एग्जाम्पल 4.3 आ जाती है, इसे प्रिपेयर कर लीजिएगा। प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट्स जो है वो किसे कहा जाता है, शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पे इस टॉपिक को भी तैयार कर लीजिएगा। और दोबारा से बोल रहा हूँ, शॉर्ट क्वेश्चन यानी कि इस हर टॉपिक का शॉर्ट क्वेश्चन कौन सा बन सकता है, तो ये तो अभी आप लोगों को पता ही होगा, इसलिए मैं दोबारा दोबारा बोल रहा हूँ कि हर टॉपिक के शॉर्ट क्वेश्चन आप खुद देखिएगा कि इसमें से कौन कौन से बन सकते हैं, वो सब तैयार कर लीजिएगा। मोस्टली डेफिनेशन ही तैयार कर लोगे तो टॉपिक कवर हो जाता है, ज़्यादातर टॉपिक तो ऐसे ही होते हैं। बाकी आगे चलते रहो, यहाँ पे इक्विलिब्रियम का टॉपिक जो है शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पे आप इसे तैयार कर लीजिएगा। और first condition for equilibrium long question के तौर पर इसे आप देख लीजिएगा। फर्दर आगे चलें तो second condition of equilibrium long question के तौर पर इसे भी तैयार कर लीजिएगा। आगे अगर चलें तो फर्दर और आगे चलें, इसमें से तो अब क्वेश्चंस आ गए। क्वेश्चन में बात करूँ तो 4.4 और 4.6 ये दो क्वेश्चंस जो हैं आप अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, और साथ में 4.9 और 4.11, ठीक है। न्यूमेरिकल्स की बात करूँ तो 4.2 और 4.3 न्यूमेरिकल जो है ये इंपॉर्टेंट है, इनको अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा। ग्रेविटेशन चैप्टर नंबर फाइव पे पहुंच चुके हैं। चैप्टर नंबर फाइव की बात करें तो लॉ ऑफ ग्रेविटेशन जो है लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पर इंपॉर्टेंट है, इसे आप प्रिपेयर कर लीजिएगा। एग्जाम्पल 5.1 को भी देख लीजिएगा। इसके अलावा mass of the earth long question के तौर पर तैयार कर लीजिएगा। और फर्दर आगे चलें तो नेचुरल सैटेलाइट जो है इसकी डेफिनेशन भी पूछी जा सकती है शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर। सैटेलाइट जो है इसकी डेफिनेशन भी पूछी जा सकती है शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर, तो ये दोनों देख लीजिएगा। साथ इधर से जियो स्टेशनरी ऑर्बिट जो है इसकी भी डेफिनेशन शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर पूछी जा सकती है, तो इन्हें भी देख लीजिएगा। बाकी लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पर मोशन ऑफ आर्टिफिशियल सैटेलाइट जो है इस टॉपिक को भी आप तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी हर कोई अपनी हैसियत के मुताबिक याद करता है, तो जितना आप कर सको आप कर लीजिएगा। और बाकी क्वेश्चंस की बात करूँ तो 5.8 और 5.2 जो है दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लगते हैं इसके एक्सरसाइज के अंदर से। न्यूमेरिकल्स की बात करें तो 5.9 जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है, चैप्टर नंबर 5 के अंदर से, इसको भी देख लीजिएगा। तो चलिए चैप्टर नंबर 6 की तरफ चलते हैं। ये आ गया चैप्टर नंबर 6। चैप्टर नंबर 6 के अंदर अगर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखें तो आ, आप लोग एनर्जी जो है इसको शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर तैयार कर लीजिएगा। साथ में काइनेटिक एनर्जी की जो है इसको short question plus long question दोनों के एस्पेक्ट से, दोनों तरह से इसको तैयार कर लीजिएगा। एग्जाम्पल 6.2 इंपॉर्टेंट है, इसे भी देख लीजिएगा। पोटेंशियल एनर्जी जो है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, और शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन दोनों तरह से इसे तैयार कर लीजिएगा। बाकी एग्जाम्पल 6.3 जो है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और आगे अगर चलें तो और आगे चलें आ, और इधर तो ज़्यादा लंबी लंबी, एक्चुअली ये ज़्यादा आगे इसलिए भी जाना पड़ता है क्योंकि ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की लिस्ट है ये शॉर्ट smart syllabus के अकॉर्डिंग ही हम लोगों ने बनाई है। बाकी एफिशिएंसी के टॉपिक को शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर तैयार कर लीजिएगा। एग्जाम्पल 6.5 को देख लीजिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पावर का टॉपिक जो है शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर तैयार कर लीजिएगा। साथ में what, what is watt, watt define, यानी कि वॉट की डेफिनेशन भी आप तैयार कर लीजिएगा। और, और अगर आगे चलें तो हम यहाँ पर सिक्स पॉइंट फाइव जो है क्वेश्चन ये इम्पोर्टेंट है, 6.15 और 6.16, आ, जैसे कि वॉट का भी डिस्कस किया वो यहाँ पर भी है, ठीक है। तो आ, ये दो क्वेश्चंस आप देख लीजिएगा। न्यूमेरिकल्स की तरफ चलें चैप्टर नंबर 6 के तो 6.4, 6.9, 6.6 ये तीन न्यूमेरिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, इनको आप देख लीजिएगा। चैप्टर नंबर 7 की तरफ चलें तो चैप्टर नंबर 7, यस, डेंसिटी को शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर प्रिपेयर कर लीजिएगा। और इसके बाद एग्जांपल 7.1 को अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा। प्रेशर के डेफिनेशन या शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर प्रेशर को तैयार कर लीजिएगा। एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर इसे भी तैयार कर लीजिएगा। फर्दर आगे चलें तो pressure in liquids long question के तौर पे आप तैयार कर लीजिएगा। और पास्कल्स लॉ शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन दोनों तरह से आप इसे तैयार कर लीजिएगा। आगे अगर चलें तो इससे आगे और आगे और आगे चलते हैं। यस, इलास्टिसिटी जो है इस टॉपिक को आप शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पे देख लीजिएगा। स्ट्रेस जो है इस, इसको, स्ट्रेन जो है इसको, और टेंसाइल स्ट्रेन जो है ये भी शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर आपसे पूछा जा सकता है, इसकी डेफिनेशन भी याद कर लीजिएगा। हुक्स लॉ शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पे प्रिपेयर कर लीजिएगा। इलास्टिक लिमिट जो है इसकी डेफिनेशन भी आप जहन में या रिपीट कर लीजिएगा। और यंग्स मॉडुलस जो है ये भी शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर प्रिपेयर कर लीजिएगा। आगे अगर चलें तो यस सेवन पॉइंट सिक्स, सेवन पॉइंट सेवनटीन और सेवन पॉइंट ट्वेंटी टू, ये तीन क्वेश्चन जो हैं सेवन चैप्टर के अंदर से इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। प्रॉब्लम्स की बात करें तो पहला न्यूमेरिकल सेवन पॉइंट वन ये अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। इसके बाद सेवन पॉइंट फाइव, सेवन पॉइंट सिक्स और सेवन पॉइंट ट्वेल्व, बाकी ये तीन न्यूमेरिकल जो हैं अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। चैप्टर नंबर एट की बात करें तो टेम्परेचर एंड हीट को शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर तैयार कर लीजिएगा। इसके बाद आगे अगर चलें तो फर्दर आगे चलें, यस, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी को short question plus long question के तौर पर प्रिपेयर कर लीजिएगा। फर्दर आगे चलें तो हीट कैपेसिटी को शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर तैयार कर लीजिएगा। और आगे चलें तो लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन, इसको शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर तैयार कर लीजिएगा। फर्दर और आगे चलें तो द एवेपोराइ द एवेपोरेशन जो है इसको शॉर्ट और लॉन्ग दोनों तरह से आप अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। बाकी थर्मल एक्सपेंशन जो है ये भी शॉर्ट और लॉन्ग दोनों तरह से आप तैयार कर लीजिएगा। और आगे चलें तो एग्जाम्पल एट पॉइंट सिक्स जो है आ, इसे अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। वॉल्यूम थर्मल एक्सपेंशन जो है शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर आप देख लीजिएगा इसे। और फर्दर और नीचे चलें इसके तो समरी आ गई। समरी के बाद क्वेश्चंस, क्वेश्चन में जो इंपॉर्टेंट हमें लगते हैं एट पॉइंट सेवन और एट पॉइंट टेन, ये दो क्वेश्चंस आप अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। न्यूमेरिकल्स की बात करें तो एट पॉइंट सेवन और एट पॉइंट नाइन जो है इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स हैं हमारे अकॉर्डिंग, तो ये अच्छे से देख लीजिएगा। लास्ट चैप्टर नाइन्थ यूनिट आपका सामने आ गया। कंडक्शन को आप शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर प्रिपेयर कर लीजिएगा। थर्मल कंडक्टिविटी जो है शॉर्ट और लॉन्ग दोनों एस्पेक्ट से तैयार कर लीजिएगा। फर्दर आगे चलें तो फर्दर आगे yes, use of convection current, ठीक है, तो इसको शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पे देख लीजिएगा। Land and sea breezes short question के तौर पर तैयार कर लीजिएगा। रेडिएशन शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर तैयार कर लीजिएगा। और इसके साथ ही हम लोगों का ये बुक जो है वो ख़त्म हो रही है। क्वेश्चंस में नाइन पॉइंट फोर, नाइन पॉइंट सेवन जो है दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं इन दोनों को। और प्रॉब्लम्स में आ, वैसे तो खैर ये दोनों ही प्रॉब्लम्स आप देख लीजिएगा, सिर्फ दो ही प्रॉब्लम्स हैं, आ, आप लोगों के लिए आसानी हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से जल्दी जल्दी मैंने कोशिश की है वीडियो छोटी बने। आ, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की लिस्ट आप लोगों के लिए बनाई है। जो होशियार बच्चे हैं आ, वो तो ऑब्वियसली पूरी बुक की तैयारी करेंगे, तो उनमें ये अच्छे से इनको प्रिपेयर कर लीजिएगा इन क्वेश्चंस को। बाकी आपकी तैयारी तो होगी ही। वीडियो एंड में इसलिए भी बनाई है पेपर से कुछ दिन पहले कि आप लोग जो तैयारी कर चुके हो उसी पे ज़्यादा रिलाई करो, ना कि हमारे इन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पर। मैं बार बार इसलिए ताकीद कर रहा हूँ कि कोई ऐसा कहीं पे ऐसा ना हो जाए कि बच्चे इसी की तैयारी करके जाएँ और उनका पेपर, पेपर में ये क्वेश्चंस ना आए और वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाए या मुझे बुरा भला कहें दिल के अंदर। तो मेरी तरफ से आप लोगों के लिए एक कोशिश है, हम लोगों ने बड़ी मेहनत से रिसर्च करके आ, वीडियो बनाई है अपना टाइम निकाल कर। तो उम्मीद करता हूँ पर्पज़ आप समझ गए होंगे वीडियो का कि वीडियो का पर्पज़ सिर्फ यही है कि बस आप अपनी तैयारी अपनी समझ से पूरी पूरी करो और साथ में ये हमारे क्वेश्चंस को थोड़ा अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी अल्लाह बेहतर जानता है कि क्या आएगा और क्या नहीं आएगा, ठीक है। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। उम्मीद करता हूँ और मेरी दुआ है दिल से कि आप सब लोगों का अच्छा अच्छा पेपर जाए और आप लोग ढेरों कामयाबियाँ हासिल करें, ठीक है। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अगली वीडियो के अंदर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।